हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे मनी प्लांट के बारे में। मेरे पास मनी प्लांट के कई पौधे हैं, ये सबसे बड़े वाला है। ये मैंने एक प्लास्टिक के पोट में लगा रखा है और ये जो बोलते हैं स्टिक मैंने खुद बनाई थी जिस पे ये लगा हुआ है मोस स्टिक, तो वो मैंने खुद बनाई थी, तो ये बोरी से बनाई थी मैंने। आप इसका वीडियो भी अपलोड किया था पहले, और शायद आपने देखा हो। तो अभी ये झाड़ सा मेरे को लग रहा है क्योंकि ना डंडियाँ ज़्यादा हो गई हैं, बेल बेल हो रही है ज़्यादा, पत्तियाँ थोड़ी कम लग रही थी और इसके चारों तरफ लपेट लपेट के ये बहुत ज़्यादा घना हो गया था। तो मैंने सोचा चलो इसको दोबारा से ठीक करते हैं, क्योंकि जब ज़्यादा पत्तियाँ होती हैं ना जब ज़्यादा सुंदर लगता है। अभी देख सकते हैं आप रस्सी रस्सी सी कितनी ज़्यादा हो गई है इसमें। तो अभी मैं इसको सारा ही निकाल दूँगी पहले, उसके बाद इसमें अच्छी रूट है तो जिन पत्तियों में अच्छी रूट होंगी उन्हें मैं लगाऊंगी। तो अभी मैंने ये सारा निकाल दिया है, जितनी इसकी जड़ें थी, ये कई साल का पौधा हो रहा है तो इसकी सारी जड़ें भी मैंने निकाल ली हैं। मनी प्लांट की बहुत ज़्यादा जड़ नहीं होती है। तो अभी मैंने ये उसमें मोस स्टिक से इसमें बीच में निशान बना लिया है कि जब मोस स्टिक लगाएंगे हम बिल्कुल सेंटर में, अब उसके चारों तरफ मैं लगा रही हूँ। इस तरह मैं आपको ये धीरे धीरे करके लगा के दिखा रही हूँ कि मनी प्लांट इस तरह जो सबसे शुरू वाला पॉइंट होता है ना जहाँ से उगती है, जो ज़्यादा मेरे पास है वो पहले तो वो लगा दूँगी मैं, फिर पत्ते लगाऊंगी। तो जहाँ जड़ है वो एक एक इस तरह करके मैं पत्ते, बहुत सारे पत्ते कट कर लूँगी इसके। इन सब पत्तों के नीचे जड़ बनी हुई है और इन्हें हम पानी में, मट्टी में कहीं भी रखेंगे तो इनमें बहुत जल्दी से जड़ निकल आती हैं, बहुत मतलब अच्छे से ही जड़ पकड़ लेते हैं। कुछ मैंने लगा दिए हैं, कुछ मैं ऐसे कट करके तैयार करूँगी और उसके बाद इनको सबको मट्टी में लगा दूँगी। लगाने का तरीका आपने देख लिया कैसे लगानी है। आप इन्हें छोटे से छोटे कप में लगा सकते हैं और बड़े से बड़े गमले में। देख लो मेरे पास कितनी सारी इकट्ठी हो गई है और ये देखो इनमें से सब में से निकल भी रही हैं। ये जो सबसे शुरू वाला होता है वो भी मैंने सारे निकाल लिए हैं और इस तरह सभी के पीछे इस तरह जड़ बनी हुई है। तो इन्हें मट्टी में हम लगा देंगे तो ये अच्छे से जड़ पकड़ लेंगी। यही फ़ायदा होता है मनी प्लांट का कि इसे आप एक पत्ते से भी ग्रो कर सकते हैं, बस उसके नीचे रूट होनी चाहिए। तो आप इस तरह करके देखो मैंने सारे ये लगा दिए हैं, क्योंकि लगाने में इनको टाइम लगता है तो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो इस तरह अगर आपके पास भी मनी प्लांट झाड़ की तरह हो रही है तो आप उसको इस तरह ठीक कर सकते हैं। सिंपल पानी दे देंगे, थोड़ी सी छांव वाले एरिया में रखेंगे जब तक ये ग्रो नहीं करती। और अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो के लिए। और अब ये मेरा पौधा बहुत घना हो जाएगा, जब ये घना हो जाएगा तब की अपडेट भी मैं आपको दूंगी कि ये कितना सुंदर हो गया है। अब मैंने ये छांव वाले एरिए में रख दिया है इस तरह। एक महीने का बाद का रिजल्ट हम देखेंगे। मिलते हैं फिर, राधे राधे।